Assalamualaikum friends and welcome back to cook with Rayni's kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसी oats बनाने की रेसिपी। अगर आप बिगिनर हैं, शुरू करने जा रहे हैं oats को breakfast में इंक्लूड करना, तो आपने इससे ही शुरू करना चाहिए, क्योंकि ये रेसिपी इतनी ज़्यादा टेस्टी और न्यूट्रिशियस है कि आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलेंगे और साथ में खाने में भी बहुत अच्छी है। और ये मेरी फेवरेट oats रेसिपी है, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने व्यूज़ मेरे साथ शेयर कीजिएगा। इसमें काफ़ी सारी चीज़ें हम डालकर और बहुत ही टेस्टी oats बनाकर रेडी करते हैं। आइए देखते हैं इसमें हम कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स यूज़ करने वाले। एक बोल मैंने यूज़ किया है जिसमें भी आप oats सर्व करना चाहें उसमें ही बना लें। और इसके बाद आपने इसमें सबसे पहले ऐड करना है रोल्ड oats और इसके बाद अब हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। तो oats बहुत डबल हो जाते हैं जितना हम बनाते हैं उससे, तो आपने उसके अकॉर्डिंग ही रखना है। नेक्स्ट मैं इसमें ऐड करूँगी ये टू टीस्पून्स कॉर्नफ्लेक्स और ड्राइड बेरीज़ का मिक्सचर है। तो इसमें ड्राइड बेरीज़, कुछ ड्राई फ्रूट्स और कॉर्नफ्लेक्स, इन सारी चीज़ों का मिक्सचर है। और आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जितना भी ज़्यादा आप पसंद करते हैं डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने टू टीस्पून ऐड कर दिया है। इसके बाद नेक्स्ट हम इसमें ऐड करेंगे ये चार मगज सीड्स, और आप इसमें से चाहें तो कोई एक भी यूज़ कर सकते हैं और चाहें तो ऑल फोर सीड्स आप यूज़ करें। और इसे मैंने तकरीबन वन टीस्पून ऐड कर दिया है। इसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा चिया सीड्स ऐड कर रही हूँ। और ये सारी चीज़ें बिल्कुल आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग आपने रखनी है, जिस तरह से भी पसंद करते हैं। और जो भी चीज़ें आप स्किप करना चाहते हैं उन्हें स्किप कर सकते हैं और अपने फेवरेट इंग्रेडिएंट्स के साथ ही आप उसे रिप्लेस कर सकते हैं। यहाँ पर मैं ड्राई फ्रूट्स जो यूज़ करूँगी ऑलमोस्ट सारे ही मैं सोक्ड यूज़ करूँगी। तो मैंने रात में इस तरह से इसे सोक करके रख दिया था। इंजीर है और आमंड्स है, इन सारी चीज़ों को, और अब हम इसे इसमें यूज़ करेंगे। और मैं जो oats बनाती हूँ इसमें चीनी वगैरह नहीं ऐड करती हूँ, बस ये ड्राई फ्रूट्स के साथ काफ़ी मीठा हो जाता है। और जो हम मिठास के लिए इसमें ये कीमिया डेट्स ऐड कर देते हैं, इसकी वजह से भी जो मिल्क है वो काफ़ी स्वीट हो जाता है। कोई नीड नहीं रहती कि आप इसमें अलग से शुगर ऐड करें। मैंने कुछ रेज़िन्स वगैरह भी इसमें डाल दिए हैं, जो भी आप पसंद करते हैं ड्राई फ्रूट्स उन्हें यूज़ कर सकते हैं। और फिर इसके बाद आपने दूध बॉईल करके पहले ही रख लेना है और जितना भी ज़्यादा गर्म पसंद करते हैं उस तरह से आप इसे गर्म दूध के साथ सर्व करें, या फिर चाहें तो ठंडे दूध के साथ भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। वॉलनट्स वगैरह भी जो भी आप इसमें डालना चाहें सारी चीज़ें ऐड करें और बस मिक्स करें। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, एंजॉय करें और अपने व्यूज़ मेरे साथ शेयर कीजिएगा। और अगर आपके पास भी breakfast स्पेशल कोई रेसिपी है oats की तो ज़रूर शेयर कीजिएगा कमेंट्स में। And yeah this is it for my today's video. फिर मिलती हूँ आपसे एक नई और इंटरेस्टिंग सी रेसिपी के साथ। Till then, Allah Hafiz, take care, bye bye, see you all very soon in my next video.